Hello friends, मैं शताब्दी और Shatabdidaakitchen में मैं अपने सारे दोस्तों का स्वागत करती हूँ। जब भी कोई फेस्टिवल होता है, कोई त्योहार आता है, तो हमें लगता है कि खूब सारी मिठाइयाँ, खूब सारे पकवान बनाए जाएं। तो कल जो है रक्षाबंधन है और मैं अपने भाइयों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मजेदार सी रेसिपी, मतलब मिठाई। रक्षाबंधन जो है मिठाई का त्योहार होता है। जो बहनें कलाई में भाइयों के जो है राखी बांधती हैं और मिठाई भी खिलाती है। ये रेसिपी बहुत इजी है लेकिन एकदम यूनिक है, शायद ही आप में से किसी ने बनाई होगी। रेसिपी बहुत आसान है और देख के ही देखिए मन जो है वो ललचा जाता है। आप इस रेसिपी को किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलते हैं किचन में। तो यहाँ मैंने देखिए 250 ग्राम जो है खोआ ले लिया है। आप घर पर भी खोआ बना सकते हैं दूध को गाढ़ा करने के बाद, पर इसे मैंने मंगवा लिया था। इसको मैं कढ़ाई में रखती हूँ। उसके बाद इसको थोड़ा सा जो है मैं पहले ये मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद जितना भी पानी है ना वो पूरा सुखाना है। आप जब अगर खोआ मीठा है तो बिल्कुल भी चीनी ना ऐड कीजिएगा, क्योंकि ये जब मैं बाद में रेसिपी आपको दिखाने वाली हूँ चीनी बाद में भी ऐड होने वाला है। तो यहाँ खोआ जो है थोड़ा मीठा था तो मैंने इसमें चीनी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। तो इस तरह से गैस का फ्लेम कम करके खोए को अच्छे से इस तरह से करछी से हिलाते हुए गाढ़ा कर लेना है। जैसे ये थोड़ा गाढ़ा हो जाता है तो आपको पता चल जाएगा। इसको मैं एक प्लेट में रख लूंगी। प्लेट में रखने के बाद इसको मैं फैन के नीचे पहले ठंडा कर लूंगी और ठंडा करने के बाद फ्रीजर में इसको 10 मिनट के लिए रखूंगी ताकि ये और भी अच्छे से जम जाए, ताकि जो मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ वो आसान हो जाए। तो यहाँ देखिए कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैं अब मिल्क ले ले रही हूँ। आप कोई भी दूध ले लीजिए, मैंने 1 किलो दूध ले लिया है। इसको मैं अब गाढ़ा करूंगी। तो गैस का फ्लेम जो है मीडियम रखते हुए मैं इसको गाढ़ा करती जाऊंगी। तो आगे मैं और भी जो है काम कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने एक बाउल में 1.5 कप मैदा ले लिया है। नॉर्मल मैदा होता है ना, वो लेना है और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, ना ऑयल, ना नमक, ना चीनी। सिर्फ पानी से इसको अच्छे से गूंद लेना है। जैसे हम पूड़ी का मैदा गूंदते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से गूंद लेना है। रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक और एक कमेंट साथ साथ जरूर कर दिया कीजिए। तो देखिए आटा जो है मैंने अच्छे से मैदे को गूंद लिया है और इसको 30 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देती हूँ। इधर देखिए दूध जो है उबल रहा है। इसमें मैं हमेशा करछी एक डाल के रखती हूँ ताकि मैं कोई काम करती रहूं और दूध जो है उफन के बाहर ना गिरने लगे। तो अभी थोड़ा थोड़ा गाढ़ा हो रहा है, इसको और भी गाढ़ा करना है।
तो थर्टी मिनट हो चुके हैं। तो मैदे को अब मैं ले लूंगी और इसकी छोटी छोटी जो गोल लोइयां होती है ना वो बना लूंगी। तो डेढ़ कप मैदे में थोड़ी मोट बड़ी लोइयां लेनी है। जैसे हम पूड़ी को पतला बेलते हैं ना, इसमें पतला नहीं बेलना है, इसलिए कम से कम डेढ़ कप में दस से बारह जो है लोई बनेगी। इधर दूध को भी बीच बीच में देखते रहना है कि ये कितना गाढ़ा हो रहा है। मतलब एक किलो दूध है, इसको आधा कर लेना है कड़छी चलाते हुए। अब लोइयों को मैं ले लूंगी और उधर जो खोआ है ना वो मैंने फ्रीजर से निकाल लिया है। आपको पहले ही बोला है फ्रीजर में रखेंगे तो ये जब हम मैं इसमें स्टफिंग करने वाली हूँ। मज़ेदार रेसिपी है ना जी। हाँ फ्रेंड्स, इसमें जैसे कटोरा बना के इसके अंदर जो है खोए को ले लेते हैं और ऊपर से अच्छे से देखिए इसको मोड़ना है। इस तरह से अंदर डालना है आपको कि ये पूरा भरा भरा सा रहे और ऊपर से इसको अच्छे से जो है मोड़ लेना है ताकि बिल्कुल भी खोआ बाहर से निकले नहीं, वरना जब मैं इसको तलूंगी ना तो उससे ये निकलने लगेगा। तो लोइयां थोड़ी इसीलिए मैंने बड़ी ली है। देखिए मैंने एक आपको बना के बिल्कुल दिखा दिया है। इस तरह से दबा लेना है कि चारों तरफ से अच्छे से खोआ जो है स्प्रेड हो जाए। और मैं बाकी लोइयों में भी खोआ भर भर के अच्छे से बना लूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे की सारी बना ली है। अब काम है बेलने का। तो जैसे हम पूड़ी बेलते हैं ना, थोड़ा सा इसमें रिफाइंड लेके इसमें मैं पूड़ी बेल दूंगी। बहुत ज़्यादा पतला बिल्कुल भी नहीं करना है, वरना जो है ये जब फूलेंगी ना तो इससे खोआ जो है बाहर निकलने का डर रहता है। तो ऑयल जो है गरम कर लिया है मैंने, यहाँ पे सादा तेल मतलब रिफाइंड ऑयल ले लिया है। तो इसमें मैं एक एक डालूंगी और बनाती जाऊंगी। जो फ्रेंड्स आज मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप लोगों के एक सब्सक्राइब, एक लाइक और एक कमेंट से मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलने वाला है, क्योंकि जो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं और हमेशा मेरे वीडियोस देखते हैं उनका शुक्रिया बहुत ही तहे दिल से मैं करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स जरूर मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए पूड़ियाँ जो है कितने मजे से फूल रही हैं, लेकिन अंदर खोआ है इसलिए ये बड़ी मज़ेदार होती है। इसका कलर भी देखिए एकदम शाइन करने लगता है। तो दूसरा भी मैंने इसमें ऐड कर दी है पूरी और ये देखिए एकदम गोल गोल फूली फूली सी बन रही है। तो सारी जो जितनी भी पूड़ियां हैं मैं इस तरह से डाल डाल के जो है बना लूंगी। पूड़ी जब फूलेंगी ना तो दोनों तरफ से थोड़ा सा कलर चेंज होना चाहिए, एकदम सादा सादा नहीं निकालिएगा, थोड़ा सा ब्राउनिश होगा। क्यों ब्राउनिश होगा वो आगे मैं वीडियो में आपको बताती जाऊंगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। छोटी छोटी वीडियोस होती हैं, मेरी रेसिपीज बहुत आसान होती है। आप मेरे चैनल में जाइए, वहां आपको हर तरह की रेसिपीज मिलेगी, वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन, अचार और कोई भी त्योहार वाली, फेस्टिवल वाली थाली, व्रत वाली थाली, हर चीज़ की रेसिपी मिलने वाली है और वो भी एकदम आसान, क्योंकि मैं घरेलू रेसिपीज, घरेलू डिश ज़्यादा बनाती हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी फ्रेंड्स बना सके। तो यहाँ देखिए पूड़ियों को धीरे धीरे डालते हुए मैं सारी पूड़ियों को इस तरह से तल तल के निकालती रहूंगी। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक और एक कमेंट्स जरूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। बस थोड़ा सा ही टाइम लगता है लाइक कमेंट्स करने में, लेकिन मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने सारी की सारी पूड़ियाँ अच्छे से क्रिस्पी एकदम तल के निकाल ली है। और इधर दूध देखिए गाढ़ा हो चुका है, देख रहे हैं कितना कम हो चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा कप चीनी। ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि उधर खोआ भी बहुत मीठा है। इसके बदले आप गुड़ यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आधा छोटा चम्मच मैंने क्या किया है, चार पांच इलायची को घर पे ही मिक्सी के जार में पीस लिया था, उससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब मैं पूड़ियों को देखिए इसमें ऐड कर दूंगी। आप देख ही रहे होंगे ये वाली रेसिपी कितनी मस्त है। जब आप अपने भाइयों को कलाइयों में राखी बांधेंगे और अपने हाथ से बनी हुई मिठाई खिलाएंगे तो फिर बात ही कुछ और है। आप इस रेसिपी को किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। घर में कोई मेहमान आने वाला है तो भी आप ये रेसिपी बनाकर रख सकते हैं, उनको पता ही नहीं चलेगा कि आप उनको ये क्या खिला रहे हैं। तुरंत इनको पूड़ियों को डाल के आपको गैस ऑफ नहीं करना है क्योंकि अभी इसको कम से कम 10 मिनट तक उबलने देना है ताकि जो ये पूड़ियां हैं ना एकदम नरम हो जाएंगी। आपको देखने से पता ही चल जाएगा। अभी देख रहे हैं ये डूब नहीं रही हैं, धीरे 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 गैस का फ्लेम मैंने थोड़ा सा मीडियम रखा है, धीरे धीरे ये डूबने लगेंगी और दूध एकदम गाढ़ा हो जाएगा, मतलब पूड़ियों में एकदम गाढ़ा गाढ़ा जो है लिपटने लगेगा। तो इसको करीबन मैं 10 से 15 मिनट तक इसी तरह से उबाल उबाला है। आप देख रहे हैं कि पूड़ियाँ कितनी नरम पड़ गई हैं, एकदम मालपुए जैसे लगता है, लेकिन रेसिपी इतनी इजी है शायद ही कभी आपने बनाया होगा। तो रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, जरूर इस रेसिपी को आप बनाइए और घर में सबको खिलाइए। देखिए कितनी नरम हो चुकी है। तो दूध भी अब गाढ़ा हो चुका है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये एकदम से और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो करीबन 10-15 मिनट के बाद अब मैं गैस ऑफ कर दूंगी।
और ऑफ करने के बाद इसको ठंडा करने के लिए रख दूंगी। आप इसको फ्रिज में ना रखिएगा क्योंकि बाहर ही ये बहुत ही अच्छे से जम जाता है दूध, मतलब दूध जो है वो गाढ़ा हो जाता है। ये देखिए एकदम गाढ़ा हो चुका है। अब मैं सर्व करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, देख रहे हैं ना आप कि दूध जो है पूड़ियों में एकदम जैसे लिपट सा गया है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो एक लाइक एक कमेंट जरूर कीजिएगा। और जो फ्रेंड्स आज मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है एक सब्सक्राइब जरूर करते जाइए और बेल आइकन भी जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो राखी का जो त्योहार है वो बहुत ही अच्छे से आप लोगों का बीते, सब लोग खुश रहें और मस्त रहें।